हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का the mom classes में और काफ़ी इंपॉर्टेंट मनोविज्ञान के टॉप इक्कीस क्वेश्चनों के बारे में अध्ययन कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मनोविज्ञान के फिफ्टी क्वेश्चनों के बारे में। अगर वीडियो आपने पिछले नहीं देखे हैं तो वो वीडियो आप ज़रूर देखें। इसी के साथ शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और आज का सेशन ऑफ द डे रहेगा। दोस्तों यहाँ पर 2100 प्रश्न नहीं है, अभी तो हम इस सीरीज़ में हम 1500 प्रश्नों पर डिस्कस कर रहे हैं। चेतन, अर्ध चेतन तथा अचेतन किसके अंग है? चेतना के, मस्तिष्क के, शरीर के एवं बुद्धि के। ये हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे रहेगा। इसी के साथ बात करें दोस्तों, अधिगम के लिए प्रथम शर्त क्या है? अधिगम के लिए प्रथम शर्त सीखने वाले की अभिप्रेरणा, सीखने वाले का मानसिक स्तर, सीखने वाले की बुद्धि, सीखने वाले की अभिवृत्ति। तो अधिगम की जो प्रथम स्तर रखा गया है वो सीखने वाले की अभिप्रेरणा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट रहेगा। अधिगम की द्वितीय शर्त क्या है? सीखने वाले का मानसिक स्तर, सीखने वाले की बहु अनुक्रियाएं, सीखने वाले की बुद्धि, सीखने वाले की अभिवृत्ति। तो दोस्तों दूसरी जो शर्त रखी गई है वो है सीखने वाले की बहु अनुक्रियाएं। पहली है अभिप्रेरणा, दूसरी है बहु अनुक्रियाएं। अधिगम के लिए तृतीय शर्त क्या है? तीसरी कौन सी शर्त रखी गई है अधिगम की? सीखने वाले का मानसिक स्तर, सीखने वाले की बुद्धि लब्धि, सीखने वाले का पुनर्बलन, सीखने वाले का मन। तो राइट आंसर की बात करें तो सीखने वाले का पुनर्बलन, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा। इसी के साथ सीखने वाले के चतुर्थ स्तर अधिगम की चौथी शर्त क्या रखी गई है? सीखने वाले का अभ्यास, सीखने वाले का घर का माहौल, सीखने वाले की बुद्धि लब्धि, सीखने वाले का मन। तो सीखने वाले का अभ्यास ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट करेक्ट रहेगा। ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट। सीखने वाले की पुनर्बलन तीसरी रहेगी, तो सीखने वाले का अभ्यास जो है ये चौथी रहेगी। सीखने वाले की अभिप्रेरणा है ये प्रथम रहेगी और सीखने वाले की अभिवृत्ति बहु अनुक्रियाएं है ये दूसरी शर्त रहेगी। बहु अनुक्रियाएं से पहले है सीखने वाले की अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा के बाद बहु अनुक्रियाएं, पुनर्बलन और अभ्यास। इसी के साथ बात करें अधिगम अपेक्षाकृत व्यवहार में स्थायी परिवर्तन है। अधिगम अपेक्षाकृत व्यवहार में स्थायी परिवर्तन है जो अभ्यास तथा अनुभव के परिणाम स्वरूप होता है। यह परिभाषा किस वैज्ञानिक ने दी? तो अभ्यास एवं अनुभव के परिणाम स्वरूप क्या होता है? अधिगम व्यवहार में स्थायी परिवर्तन करता है। तो ये कहने वाले वैज्ञानिक थे गेट्स, मॉर्गन, वुडवर्थ, गिलफर्ड। तो राइट आंसर की बात करें तो इस यह जो परिभाषा है ये मॉर्गन की परिभाषा है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट रहेगा। अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में संशोधन ही अधिगम है। अनुभव एवं प्रशिक्षण जो होता है, जो एक अध्यापक अपने अनुभवों के आधार पर प्रशिक्षित देता है, बच्चों को प्रशिक्षण देता है, द्वारा व्यवहार में संशोधन ही अधिगम है, यह परिभाषा किस वैज्ञानिक की है? Option number first Morgan, Woodworth, Gates, Guilford. तो राइट आंसर की बात करिए तो ये जो परिभाषा है ये मॉर्गन की गेट्स की परिभाषा है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं अगला क्वेश्चन, अधिगम आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन है, यह परिभाषा किस वैज्ञानिक ने दी? मॉर्गन ने, क्रो एंड क्रो ने, वुडवर्थ ने या फिर गिलफर्ड ने? तो अधिगम आदतों एवं ज्ञान की अभिवृत्तियों का अर्जन है, ये क्रो एंड क्रो की परिभाषा है। इसी के साथ बात करें कि व्यवहार के कारण व्यवहार परिवर्तन अधिगम, देखो व्यवहार के कारण व्यवहार परिवर्तन पर जो परिवर्तन होता है यही अधिगम है। यह परिभाषा किस वैज्ञानिक ने दी? Morgan, Guilford, Woodworth, Crow and Crow. तो राइट आंसर रहेगा Guilford. Option number C correct रहेगा। पूर्व निर्मित व्यवहार में अनुभव द्वारा परिवर्तन ही अधिगम है, यह परिभाषा हमने पढ़ चुकी है कि पूर्व नहीं दोस्तों ये थोड़ा सा डिफरेंस है इस परिभाषा में। कोल्विन क्या कहता है? कोल्विन कहता है कि पूर्व निर्मित जो व्यवहार होते हैं उनके अनुभव द्वारा परिवर्तन ही अधिगम है। तो ये किसकी परिभाषा है? ये कोल्विन की परिभाषा है। इसी के साथ बात करें, अधिगम व्यक्ति में एक परिवर्तन है जो उसके वातावरण के परिवर्तनों के अनुसरण हो से में होता है। यह परिभाषा किसकी है? तो अधिगम व्यक्ति के एक परिवर्तन एक परिवर्तन है जो उसके वातावरण के परिवर्तनों के अनुसरण में होता है। Crow and Crow, Freud, Morgan, Pill. तो राइट आंसर रहेगा पिल ने। पिल ने ऐसा कहा है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट रहेगा। निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने सिद्धांत है कि सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है? बर्कल का सिद्धांत, सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत, सी एल हल का सिद्धांत या फिर कोलर का सिद्धांत या फिर मन का सिद्धांत। दोस्तों सी एल हल का जो सिद्धांत है वो सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट रहेगा। अगला हमारा क्वेश्चन रहेगा जो कि क्वेश्चन ऑफ द डे है, चेतन, अर्ध चेतन एवं अचेतन जो है किसके अंग है? चेतना के, मस्तिष्क के, शरीर के, बुद्धि के। तो राइट आंसर रहेगा ये चेतना के तीन प्रमुख स्तर है, अर्ध चेतन, चेतन एवं अचेतन। इसी के साथ बात करें निम्न में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? पूर्व बाल्य अवस्था की विशेषता नहीं है। डर में रहने की आवश्यकता और अनुकरण करने की आवश्यकता अवस्था और प्रश्न करने की आवश्यकता, खेल की अवस्था। यहाँ पर दोस्तों।
यहाँ पर हाँ दल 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 जो होता है, संगठन जो होता है, उसमें रहने की अवस्था, अनुकरण की अवस्था, इसी के साथ बात करें प्रश्न करने की अवस्था, खेलने की अवस्था। तो पूर्व बाल्यावस्था की जो अवस्था प्रमुख नहीं है वो रहेगी खेलने की अवस्था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट रहे, डी करेक्ट रहेगा। व्यक्तिगत व्यक्तित्व का पहला प्रकारात्मक वर्गीकरण प्रस्तुत किया है। व्यक्तित्व का पहला प्रकारात्मक प्रकारात्मक वर्गीकरण प्रस्तुत किसने किया है? मन ने, शेल्डन ने, हिप्पोक्रेट्स ने या फिर कैटल ने? तो राइट आंसर रहेगा हिप्पोक्रेट्स ने यह पहला बात करें तो वर्गीकरण प्रस्तुत किया है किसका? व्यक्तित्व का। सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन थॉर्नडाइक, कोहलर, पावलोव या फिर वुडवर्थ। राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पर कोहलर इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। दोस्तों कोहलर ने क्या कहा? कोहलर ने कहा कि सूझ यानी किसी की सलाह के द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो ये Kohler, option number B correct रहेगा। अगला हमारा क्वेश्चन है कि यदि बच्चा 16 से इकसठ लिखता है, 16 को इकसठ लिखता है, 6 के मध्य अंतर नहीं कर पाता तो यह दृष्टि दोष है, सीखने में असक्षम है, मानसिक दोष है या फिर मानसिक क्षय है। तो दोस्तों ये सीखने में असक्षम जो बच्चा होता है, अक्षम जो बच्चा होता है, यानी सीख सीखने में सक्षम बच्चा नहीं जो होता है, वो सोलह को इकसठ लिखता है, छः एवं एक के मध्य अंतर नहीं कर पाता, तो ये सीखने में असक्षम बच्चा होगा। व्यवहार में होने वाले स्थायी परिवर्तन जो अभ्यास के कारण होते हैं को कहा जाता है। व्यवहार में होने वाले परिवर्तन जो अभ्यास के कारण होते हैं उन्हें कहा जाता है सीखना, लिखना, क्रिया करना या फिर कल्पना करना, तो ये कहलाते हैं सीखना। व्यवहार में स्थायी परिवर्तन जो अभ्यास के कारण होते हैं तो उसे सीखना कहा जाता है। इसी के साथ बात करें अगला हमारा क्वेश्चन है कि घनिष्ठ मित्रता की प्रवृत्ति पाई जाती है शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में या फिर उपरोक्त सभी। तो घनिष्ठ मित्रता जो होती है ये किशोरावस्था में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा। चिंतन अनिवार्य रूप से एक संज्ञानात्मक गतिविधि है, मनोगतिक प्रक्रिया है। चिंतन अनिवार्य रूप से मनोवैज्ञानिक परिघटना है या फिर भावात्मक व्यवहार है। तो चिंतन की बात करें तो ये एक संज्ञानात्मक गतिविधि है। क्या? चिंतन, चिंतन। दोस्तों इसी के साथ बात करें अगला हमारा क्वेश्चन रहेगा कि इनमें से कौन सा बाल विकास का सिद्धांत है?
विकास परिपक्वन अनुभव के बीच अनुक्रिया की वजह से घटता होता है। अनुभव विकास का एक निर्धारक है। विकास प्रबलन तथा दंड के द्वारा सुनिश्चित किया जाता है एवं विकास प्रत्येक बच्चे की गति का सही ढंग से अनुमान लगा सकता है। तो दोस्तों राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट रहेगा कि कौन सा बाल विकास सिद्धांत है। तो बाल विकास सिद्धांत है विकास परिपक्वन तथा अनुभव के बीच अन्योन्य क्रिया की वजह से ही घटता है। तो यहाँ पर फ़र्स्ट नंबर ऑप्शन करेक्ट रहेगा। जो बुद्धि सिद्धांत में सम्मिलित मानसिक प्रक्रियाएँ जैसे पराघटक और बुद्धि द्वारा लाए जा सकते हैं विधियों के रूप में, या फिर जैसे बुद्धि सर्जनात्मक बुद्धि को शामिल करता है, वह है। स्टर्नबर्ग का बुद्धिमत्ता का त्रिमुख सिद्धांत, त्रिमत सिद्धांत, बुद्धि का सावेट सिद्धांत, थर्स्टन की मानसिक योग्यताएँ और स्पीयरमैन की का जी कारक। तो दोस्तों यहाँ पर स्टर्न, स्टर्नबर्ग का जो बुद्धिमत्ता का सिद्धांत है, जिसे त्रिमत सिद्धांत कहा जाता है, वो क्या करता है कि मानसिक प्रक्रियाएँ जैसे पराघटक और बुद्धि द्वारा लाई जा सकने वाली विविध रूपों जैसे सृजनात्मक बुद्धि को शामिल करता है, तो वो स्टर्नबर्ग का बुद्धिमत्ता का त्रिमत सिद्धांत है। इसी के साथ बात करें अभिप्रेरणा चक्र के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है? अभिप्रेरणा चक्र किस प्रकार से चलती है? उत्तेजना, प्रबल प्रेरणा, आवश्यकता, उपलब्धि, लक्ष्य उन्मुखी व्यवहार, उत्तेजना में कमी। प्रबल प्रेरणा, आवश्यकता, उत्तेजना, लक्ष्य उन्मुखी व्यवहार, उपलब्धि एवं उत्तेजना में कमी। आवश्यकता, लक्ष्य उन्मुखी व्यवहार, प्रबल प्रेरणा, उत्तेजना, उपलब्धि एवं उत्तेजना में कमी। ऑप्शन नंबर डी की बात करें, आवश्यकता, प्रबल प्रेरणा, उत्तेजना, लक्ष्य उन्मुखी व्यवहार, उपलब्धि एवं उत्तेजना में कमी। तो राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन करेक्ट रहेगा। आवश्यकता, उसके बाद प्रबल प्रेरणा, किसी भी चीज़ की आवश्यकता पड़ती है उसकी प्रबल प्रेरणा होती है। उत्तेजना, मन में एक चाहत होती है उसे उसे पाना ही है, लक्ष्य उन्मुखी, लक्ष्य की ओर अग्रसर होते हैं। और उपलब्धि जब वो मिल जाती है तब उत्तेजना में कमी हो जाती है। तो ये यहाँ पर राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। शब्दों में अक्षरों के क्रम को पढ़ने में कठिनाई का अनुभव करना अक्सर चाक्षुष स्मृति का ह्रास संबंधित है। डिस्कैलकुलिया, डिसग्राफिया, डिस्प्राक्सिया, डिसलेक्सिया। दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर रहेगा डिसलेक्सिया जो है, डिक्सेलिया जो है यहाँ पर यहाँ पर दे रखा है पढ़ने में कठिनाई अनुभव करना और अक्षर चाक्षुष स्मृति का ह्रास, डिसलेक्सिया जो है ये इनसे संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट रहेगा। निम्न में से कौन सा सामाजिकरण की निष्क्रिय एजेंसी है? सामाजिकरण की निष्क्रिय एजेंसी है परिवार, इको क्लब, सार्वजनिक पुस्तकालय, स्वास्थ्य क्लब। तो परिवार की सबसे ये जो सार्वजनिक पुस्तकालय है ये सामाजिकरण की निष्क्रिय एजेंसी है। इसी के बाद बात करें दोस्तों, पियाजे मुख्य रूप से किसके अध्ययन के लिए जाने जाते हैं? भाषा विकास, यौन विकास, संज्ञानात्मक विकास, सामाजिक विकास। तो पियाजे जो है ये संज्ञानात्मक विकास के बारे में जाने जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा। अगला क्वेश्चन रहेगा कि पियाजे की कौन सी अवस्था सब संबंध अमूर्त एवं तार्किक चिंतन से है? स्वेंदिंगात्मक, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था जो है ये पियाजे की अवस्था अमूर्त एवं तार्किक चिंतन से है। तो तार्किक चिंतन एवं अमूर्त से संबंधित है तो अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था रहेगी। निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक मूल्यांकन के लिए एक उचित उपकरण नहीं है? रचनात्मक मूल्यांकन के लिए प्रदत्त कार्य यानी असाइनमेंट, मौखिक प्रश्न, टर्म टेस्ट, क्विज एंड खेल। तो दोस्तों रचनात्मक मूल्यांकन के लिए एक उचित नहीं है तो वो क्या है? असाइनमेंट जो होते हैं, जो डेमो वगैरह होते हैं, जो बात करें इंटरव्यू वगैरह होते हैं, उसमें असाइनमेंट के लिए बोला जाता है। जब बच्चा फेल होता है तो इससे क्या तात्पर्य है कि बच्चे ने उत्तरों को सही तरीके से याद नहीं किया, बच्चों को प्राइवेट ट्यूशन लेनी चाहिए थी, व्यवस्था फेल हुई है, बच्चा पढ़ाने के लिए योग्य नहीं है। दोस्तों व्यवस्था फेल हुई है, निश्चित रूप से जब बच्चा फेल होता है तो व्यवस्था फेल हुई है कि बच्चे को सही व्यवस्था नहीं मिली, इस वजह से वो फेल हो गया। निम्नलिखित में इसमें मनोवैज्ञानिक सिद्धांत सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है, बर्कल का सिद्धांत। तो सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत अभी हमने बात की, सी एल हल का जो सिद्धांत है ये सुव्यवस्थित सिद्धांत कहलाता है। अध्यापक को सीखने की प्रारंभिक अवस्था में वह बच्चों से अधिक से अधिक सहायता करे, अधिक पुनर्बलन प्रदान करे, सीखने की अंतिम अवस्था में न्यूनतम सहायता करे, यह कथन किस मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है? तो दोस्तों यहाँ पर बात करें option number first Colvin, Skinner, C L Hull, Guilford. तो राइट आंसर रहेगा सी एल हल का मानना है कि जब अध्यापक बच्चों को सीखने की प्रारंभिक अवस्था में बच्चों को अधिक से अधिक सहायता करे एवं पुनर्बलन प्रदान करे, सीखने की अंतिम अवस्था में न्यूनतम सहायता करे, यह कथन किसका है? तो ये सी एल हल का है।
विलियम वुंट तथा टिचनर के विचारधारा के प्रवर्तक थे। विलियम वुंट तथा टिचनर किस विचारधारा के प्रवर्तक थे? गेस्टाल्ट विचारधारा, व्यवहारवादी विचारधारा, संरचनावादी विचारधारा। तो विलियम वुंट एवं टिचनर संरचनावादी विचारधारा के प्रवर्तक माने जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी समर्थक माने जाते हैं। सम-, समस्यातान जो समस्यात्मक बालकों की प्रवृत्ति, प्रवृत्ति होती है, समाज विरोधी प्रवृत्ति, झगड़ालू प्रवृत्ति, अपराधी प्रवृत्ति या फिर उपरोक्त सभी समस्यात्मक जो बालक होते हैं उनकी प्रवृत्ति ये सभी प्रकार की होती है। समाज विरोधी भी होती है, झगड़ालू भी होती है और अपराधी प्रवृत्ति के होते हैं। सबसे पहले मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला में किस देश किस में स्थापना हुई? मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला सबसे पहले किस देश में स्थापित हुई? Japan, America, Germany, Britain. Right answer की बात करें तो ये जर्मनी में स्थापित हुई। व्यवहारवाद की मुख्य विशेषता है, व्यवहारवाद की मुख्य विशेषता मापन, निरीक्षण, उपरोक्त दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मापन जो है ये व्यवहारवाद की एक प्रमुख विशेषता है। फ्रायड ने मन की तुलना किससे की है? समुद्र में तैरते हुए जहाज की, समुद्र में तैरते हुए मगरमच्छ की, समुद्र में तैरते हुए हिमखंड की या फिर उपरोक्त सभी। तो फ्रायड ने मन की तुलना समुद्र में तैरते हुए हिमखंड से की है। हिमखंड यानी बर्फ का टुकड़ा। नेक्स्ट बात करते हैं शिक्षकों की तैयारी की आधारशिला होनी चाहिए। शिक्षा मनोविज्ञान, पाठ्यपुस्तकें, पाठ्यक्रम, पाठ्यचर्चा। तो शिक्षकों की तैयारी के लिए आधारशिला क्या होनी चाहिए? तो शिक्षा मनोविज्ञान ऑप्शन नंबर एक करेक्ट रहेगा। समाजवादी गतिविधियों में अध्ययन किया जाता है एक समूह में बनावट का अध्ययन, समाज, समाज में अमीर वर्ग का अध्ययन, समाजमिति विधि में किसका अध्ययन किया जाता है? सामाजिक नियमों का अध्ययन, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों समाजमिति विधि के अंतर्गत एक समूह में बनावट का अध्ययन किया जाता है, एक समूह की बनावट का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट रहेगा। आधुनिक शिक्षा का संबंध व्यक्ति का समाज दोनों के कल्याण की, यह कथन किसका है? आधुनिक शिक्षा का संबंध व्यक्ति तथा समाज दोनों का कल्याण से है। मॉन्टेसरी, फ्रेडसन, डमविल या फिर वॉटसन। राइट आंसर के बात करें तो फ्रेडसन का मानना है कि आधुनिक शिक्षा का संबंध व्यक्ति तथा समाज दोनों के कल्याण से होना चाहिए, तो ये फ्रेंडसन का। किशोरावस्था की विशेषताओं को सही ढंग से स्पष्ट करने वाला शब्द है परिवर्तन, विकास, समायोजन या फिर इनमें से सभी। तो परिवर्तन जो होता है, विभिन्न परिवर्तन देखने को मिलते हैं किस अवस्था में? किशोर अवस्था में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट रहेगा। इसी के साथ बात करें अगला हमारा क्वेश्चन है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निवास रहता है, ये कथन किसका है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट प्लेटो, अरस्तु, गर्नर या फिर रास। तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है ये है अरस्तु का, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट रहेगा। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है, तो ये अरस्तु का मानना।
मानना क्या है, ये वास्तविकता भी है। शिक्षण का कार्य शिक्षार्थी ज्ञानात्मक, भावात्मक तथा क्रियात्मक पक्षों के स्तर का विकास करना है, यह मत है। प्याजे, ब्लूम, ब्रूनर, स्किनर। तो दोस्तों राइट आंसर रहेगा ब्लूम का मानना है कि शिक्षण का कार्य शिक्षार्थी के ज्ञानात्मक, शिक्षक जो होता है इसका कार्य है शिक्षक को शिक्षार्थी में ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक पक्षों में स्तरों का विकास करना होता है। ये किसका? ब्लूम का। ज्ञानात्मक शिक्षण प्रतिपादक है Skinner, Bloom, L L Gage, इनमें से कोई नहीं। तो ज्ञानात्मक शिक्षण का प्रतिपादन अभी हमने बात किया कि ये एन एल गेज का मानना है और ब्लूम क्या कहते हैं ज्ञानात्मक शिक्षा के बारे में। इसी के साथ बात करें शिक्षण के अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है। बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर, रटने को प्रोत्साहित करके, अगर शिक्षण की तकनीकी अपनाकर, परीक्षा परिणामों पर केंद्रित करके, तो अधिगम पर बल देने, शिक्षा से अधिगम पर बल देने का परिवर्तन से हो सकता है। क्या हो सकता है? बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट रहेगा। इसी के साथ बात करें पुनर्बलन का सिद्धांत, इसे विधिक सिद्धांत किससे संबंधित है? Pavlov, Thorndike, C L Hull, Skinner. पुनर्बलन का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो वो सी एल हल से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं कि अंतर्दर्शन विधि द्वारा दूसरी विधि से अपेक्षा करता है। तो अंतर्दर्शन विधि जो है ये दूसरी विधि से अपेक्षा करता है, पुरानी, नवीन, मध्यम या फिर नवीनतम। तो ये अपेक्षाकृत क्या है? पुरानी है दोस्तों। किससे? पुनर्बलन। जो अंतर्दर्शन विधि है ये दूसरी विधियों से अपेक्षाकृत पुरानी है। विलियम वुंट ने मनोविज्ञान में बताया है मन का विज्ञान, आत्मा का विज्ञान, चेतना का विज्ञान, व्यवहार का विज्ञान। तो विलियम वुंट का मानना है दोस्तों ये चेतना का विज्ञान है। निम्नलिखित में से पिल्सबरी ने मनोविज्ञान को बताया है चेतना का विज्ञान, मन का विज्ञान, आत्मा का विज्ञान, व्यवहार का विज्ञान। तो पिल्सबरी का मानना है ये व्यवहार का विज्ञान है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट रहेगा। विलियम वुंट किस प्रकार से मनोविज्ञान के जनक माने जाते हैं? विलियम वुंट मनोवैज्ञानिक विज्ञान के जनक माने जाते हैं। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के, विकासात्मक मनोविज्ञान के, तुलनात्मक मनोविज्ञान के या फिर उपयुक्त सभी। तो दोस्तों विलियम वुंट माने जाते हैं प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट रहेगा। आज का अंतिम सवाल और कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो की पीडीएफ प्राप्त करनी है तो टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज़रूर ज्वाइन करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करें, आग लगा दें, फैला दें इस वीडियो को। और इसी के साथ बात करें पावलोव ने मनोविज्ञान के किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? प्रयोगात्मक अनुकूल का सिद्धांत, चिरस्मत अनुकूल का सिद्धांत, अंतर्दृष्टि सिद्धांत या फिर सूझ का सिद्धांत। तो राइट आंसर रहेगा पावलोव के द्वारा जो सिद्धांत पेश किया गया वो देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज का सेशन यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर आपको पता है कि पावलोव ने मनोविज्ञान के किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें जो इस वीडियो को देखते हैं। Thank you, have a nice day, wish you all the best, take care.